हेलो फ्रेंड्स, आज मैं Bhopal Division के अंतर्गत 20 मई 2022 को JE CNW का पेपर कंडक्ट हुआ था, उसका सॉल्यूशन देखेंगे। इसलिए वीडियो के लास्ट तक बने रहे एवं वीडियो पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे कि हमारा Bhopal Division के अंतर्गत पेपर कंडक्ट कराए गए थे, जो कि हमारा WCR के अंतर्गत आते हैं, जो कि हमारा JE CNW के लिए कंडक्ट कराए गए थे और जिसका डेट 20 मई 2022 को कंडक्ट हुआ था। जिसमें प्रश्नों की संख्या की बात करें तो टोटल 110 प्रश्न दिए गए थे, जिसके लिए 2 घंटे का टाइम अलॉट किए गए थे, जिसमें कैंडिडेट को केवल 100 प्रश्न का जवाब देना था, जिसके लिए मैक्सिमम मार्क्स 100 रखे गए थे। वहीं नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो 1/3 इसके लिए नेगेटिव मार्किंग रखे गए थे। नेक्स्ट पहले प्रश्न की बात करें तो roof sheet thickness in BCN A wagon is dash mm, यानी BCN A wagon की रूफ सीट की मोटाई डैश mm होती है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर सी 1.6 mm होता है। नेक्स्ट सेकेंड प्रश्न की बात करें तो DCP type fire extinguisher is suitable to extinguish, यानी DCP प्रकार का अग्निशामक बुझाने के लिए उपयुक्त है। तो ये हमारा डीजल को भी बुझा सकते हैं, इलेक्ट्रिक को भी बुझाते हैं और पेट्रोल को, यानी ऑल ऑफ एबव, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, how many angle cock are provided in a vehicle in twin pipe system, यानी ट्विन पाइप सिस्टम में एक वाहन में कितने एंगल कॉक प्रोवाइड किए जाते हैं। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन सी 4 की संख्या में प्रोवाइड किए जाते हैं, जो कि ये हमारा कोच या वैगन होते हैं जिसमें डबल हमारा ट्विन पाइप सिस्टम होते हैं, तो दोनों तरफ एक एक बीपी और एक एक एफपी लगे होते हैं, जिसमें प्रत्येक एफपी और बीपी में एक एक एंगल कॉक लगे होते हैं, जो हमारा टोटल 4 की संख्या को बताते हैं। इसलिए यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी 4 सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, in air spring bogie gap maintain between lower plank and upper plank is dash mm, यानी एक एयर स्प्रिंग बोगी में निचले तख्त और ऊपरी तख्त के बीच की गैप डैश mm होते हैं। इसका सही उत्तर हमारा 255 mm होते हैं, यानी ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, during proper pressure in air spring the position of levelling valve becomes, यानी एयर स्प्रिंग में उचित दबाव के दौरान लेवलिंग वाल्व की स्थिति डैश होती है। तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन बी हॉरिजॉन्टल पोजीशन में होते हैं, यानी ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, number of levelling valves fitted in one spring bogie are, यानी एक एयर स्प्रिंग बोगी में लगे लेवलिंग वाल्वों की संख्या कितनी होती है। तो एक एयर स्प्रिंग बोगी में दोनों तरफ एक एक लेवलिंग वाल्व लगे होते हैं जो कि हमारा एयर स्प्रिंग के हाइट को मेंटेन करने के लिए लगाए जाते हैं। तो ये हमारा ऑप्शन ए यानी 2 की संख्या में लगे होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, capacity of auxiliary reservoir used in air spring is dash litre, यानी एक एयर स्प्रिंग में प्रयुक्त ऑक्सिलरी रिजर्वायर की क्षमता डैश लीटर की होती है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर डी 40 लीटर हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, capacity of main reservoir of air spring system is, यानी एक एयर स्प्रिंग सिस्टम के मुख्य रिजर्वायर की क्षमता डैश लीटर होती है। इसका सही उत्तर हमारा 150 लीटर का होता है, यानी ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, type of bogie used in hybrid coaches, यानी हाइब्रिड कोच में इस्तेमाल की जाने वाली बोगी का प्रकार क्या होता है। इसका सही उत्तर हमारा इसमें मॉडिफाइड ICF coach का प्रयोग किए जाते हैं, जो कि आप देखते होंगे कि ICF coach के जो हमारा बोगी होते हैं उसमें हमारा सेकेंडरी सस्पेंशन में कॉइल स्प्रिंग का प्रयोग किए जाते हैं, जबकि हमारा मॉडिफाइड ICF coach में हमारा इसमें एयर स्प्रिंग का प्रयोग किया जाता है ताकि यात्री को बेहतर आरामदायक महसूस हो सके। यानी इसका सही उत्तर हमारा option number C modify ICF coach हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, lateral and longitudinal guidance of freight bogie is made by, यानी फिएट बोगी का पार्श्व और अनुदैर्ध्य मार्गदर्शन डैश हेतु किसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका सही उत्तर हमारा option number B articulated control arm, यानी ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, condemning wheel dia in freight bogie is dash mm, यानी फिएट बोगी में व्हील डाया की कंडमिंग लिमिट डैश mm होती है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर ए 845 mm होते हैं, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। लेकिन आप इसमें ध्यान रखिए कि किसी किसी डिवीज़न में इसकी कंडमिंग लिमिट अब 855 mm कर दी गई है, जो आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप सही उत्तर का चुनाव करें।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, चोक डाया ऑफ PEAV यानी passenger emergency alarm valve of LHB coach is dash mm, यानी LHB coach के PEV का चोक डाया हमारा 19 mm की होते हैं, जो कि हमारा कोच के इंड वाल में एक तरफ लगे होते हैं, यानी ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। वहीं अगर ICF की बात करें कि ICF में चोक डाया कितनी होती है, तो ये हमारा 8 mm के होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, piston stroke of brake cylinder of BBZI is dash mm, यानी BBZI के ब्रेक सिलेंडर का पिस्टन स्ट्रोक डैश mm होते हैं, तो इसका सही उत्तर हमारा 32 mm के होते हैं। वहीं बात करें BBZI में हमारा 2 ICF trolley का प्रयोग किया जाता है ताकि इसमें आरामदायक गार्ड के लिए बेहतर हो सके। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, horizontal gripping in H type coupler is dash mm, यानी H type coupler में हॉरिजॉन्टल ग्रिपिंग डैश mm होती है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए ±110 mm होते हैं, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो vertical gripping in H type coupler is dash mm, यानी इसका सही उत्तर हमारा एच टाइप कपलर में जो वर्टिकल ग्रिपिंग होती है इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन बी ±90 mm होते हैं। आप देख सकते हैं कंपेरिजन किसमें हमारा हॉरिजॉन्टल ग्रिपिंग पूछा गया था, जिसका सही उत्तर हमारा ±110 mm। वहीं अगर वर्टिकल ग्रिपिंग पूछा जाए तो इसका सही उत्तर हमारा ±90 mm होते हैं। इस बात की आप ध्यान रखें। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, standard distance between knuckle nose and guard arm is dash mm, यानी नक्कल नोज और गार्ड आर्म के बीच मानक दूरी डैश mm होती है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर ए 127 mm हमारा सही उत्तर होंगे। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, in ICF screw coupling coaches distance between two buffers at one end is dash mm, यानी ICF screw coupling के एक छोर पर दो बफरों के बीच की दूरी डैश mm होती है। इसका सही उत्तर हमारा 1956 mm होते हैं। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि दो बफर के बीच वेरिएशन कितना होना चाहिए, ये हमारा 75 mm के होते हैं। वहीं अगर मैक्सिमम बफर हाइट पूछा जाए तो 1105 mm, वहीं अगर मिनिमम पूछा जाए तो 1030 mm बफर हाइट होते हैं। इस बात का आप ध्यान रखें। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, track gauge is measured dash mm below the rail top, यानी रेल गेज ट्रैक गेज को रेल टॉप के नीचे डैश mm से मापा जाता है। तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए 13 mm हमारा सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो कैंट और super elevation is provided at dash, यानी कैंट या सुपर एलिवेशन डैश पर उपलब्ध कराया जाता है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन डी कर्व सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें the longitudinal movement of rails in the track is called, यानी रेल पथ में रेलों के अनुदैर्ध्य संचलन को डैश कहा जाता है। इसका सही उत्तर हमारा क्रीप कहा जाता है, यानी ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें at originating station the brake power percentage for mail express should be, यानी प्रारंभिक स्टेशन पर मेल एक्सप्रेस ट्रेनों के लिए ब्रेक पावर प्रतिशत डैश होना चाहिए। तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर सी 100% हो जाएगा। वहीं अगर एन रोड की बात करें कि एन रोड में मिनिमम कितनी होनी चाहिए, तो यानी बीच के रास्तों में ये हमारा 90% मिनिमम होनी चाहिए मेल एक्सप्रेस या सुपरफास्ट ट्रेनों के लिए। नेक्स्ट बात करें तो during suspension dash percentage of basic pay and DA is given to employee, यानी निलंबन के दौरान कर्मचारियों को मूल वेतन और डीए का डैश परसेंट प्रदान किया जाता है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए 50% हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें maximum diameter of axle mounted disc brake in LHB coach is dash mm, यानी LHB coach में एक्सल माउंटेड डिस्क ब्रेक का अधिकतम व्यास डैश mm होते हैं। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर ए 640 mm होते हैं। वहीं अगर आपसे थिकनेस पूछा जाए कि ब्रेक डिस्क का थिकनेस कितना होता है, तो इसका सही उत्तर हमारा 110 mm होते हैं, जो हमारा न्यू कंडीशन में होते हैं। वहीं अगर कंडम कंडीशन में थिकनेस पूछा जाए तो ये 96 mm के होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो first POH of newly built wagon box and wagon is dash years, यानी नवनिर्मित बॉक्स एंड वैगन का पहला POH dash वर्ष में किया जाता है। तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर डी 6 वर्ष पर किया जाता है। वहीं नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो broad gauge track gauge is dash mm, यानी ब्रॉड गेज का ट्रैक गेज डैश mm के होते हैं। तो इसका सही उत्तर हमारा 1676 mm हो जाएंगे, यानी हमारा ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। वहीं अगर नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है कि how many automatic twist lock use in one BLC wagon, यानी बोगी लो कंटेनर वैगन में एक वैगन में कितने स्वचालित ट्विस्ट लॉक का उपयोग किया जाता है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए 8 की संख्या में उपयोग किए जाते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, rate of variation in cross level per metre is called, यानी प्रति मीटर क्रॉस लेवल में भिन्नता के दर क्या कहलाती है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए ट्विस्ट सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, if gauge is found less than 1670 mm on straight track is term as, यानी यदि गेज 1670 mm से कम सीधे ट्रैक पर पाया जाता है तो इसे क्या कहा जाता है? इसका सही उत्तर हमारा टाइट गेज हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। इसके अलावा बात करें कि अगर बात करें यहाँ पूछा गया था 1670 mm से कम तो उसको हम टाइट गेज बोलते हैं। वहीं अगर 1682 mm से ज़्यादा हो तो उसे हम स्लैक गेज के नाम से जानते हैं। वहीं अगर 1676 हमारा हो तो उसे हम स्टैंडर्ड गेज के रूप में जानते हैं। लेकिन यहाँ पर हमसे पूछा गया था 1670 से कम वाले का, तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन सी टाइट गेज हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, the diameter of buffer plunger face of ICF coaches is dash mm, यानी ICF कोचों के बफर प्लंजर फेस का व्यास डैश mm का होता है। इसका सही उत्तर हमारा 457 mm का होता है। वहीं अगर बात करें बफर प्लंजर ICF का किस चीज़ का बना होता है, तो इसका सही उत्तर कास्ट स्टील का बना होता है बफर प्लंजर फेस। वहीं अगर ICF coach की ब्रेक सिलेंडर की बात करें कि ब्रेक सिलेंडर ICF coach का किस चीज़ का बना होता है, तो ये बना होता है कास्ट आयरन। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, greasing of equalising stay rod is done in dash schedule, यानी इक्वलाइजिंग स्टे रॉड की ग्रीसिंग डैश शेड्यूल में की जाती है। इसका सही उत्तर ऑप्शन बी यानी बी शेड्यूल में की जाती है। और जानेंगे कि बी शेड्यूल कब की जाती है, तो बी शेड्यूल 3 मंथ यानी 3 माह प्लस माइनस 7 डे पर किए जाते हैं। वहीं अगर बात करें कि ए शेड्यूल कब किए जाते हैं, ये तो हमारा बी शेड्यूल हो गए। वहीं बात करें कि ए शेड्यूल कितने दिन पर किए जाते हैं, तो ए शेड्यूल हमारा 1 मंथ प्लस माइनस 3 डेज पर किए जाते हैं। इसलिए यहाँ पर हमारा इक्वलाइजिंग स्टेरॉइड की ग्रीसिंग की बात की गई है जो कि बी शेड्यूल के अंतर्गत आते हैं, यानी ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, Fiat bogie is used in, यानी फिएट बोगी का प्रयोग डैश में किया जाता है। इसका सही उत्तर हमारा कोच में किया जाता है, यानी LHB coach में हमारा इसका उपयोग किया जाता है। वहीं नेक्स्ट प्रश्न की बात करें कि condemning height of elastomeric pad is dash mm, यानी इलास्टोमेरिक पैड की कंडमिंग ऊंचाई क्या होती है, तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन बी 42 mm होते हैं। वहीं अगर न्यू पूछा जाए कि न्यू कितने पर होते हैं, तो ये हमारा 46 mm पर होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, permissible variation in wheel dia of same caisson bogie, यहाँ पर बोला गया है same caisson bogie of a wagon में चक्कों की वेरिएशन कितना होता है, तो आप इसका सही उत्तर ऑप्शन सी 13 mm होता है। लेकिन इसके अलावा अगर बात करें कि और सेम एक्सल पर क्या होते हैं सेम बोगी में और सेम वैगन में, तो बात करें अगर गुड्स की तो सेम एक्सल की बात करें, सेम बोगी और सेम वैगन, तो सेम एक्सल में हमारा 0.5 mm, बोगीज की बात करें तो हमारा 13 mm। वहीं अगर बात करें कि सेम वैगन में कितना होता है तो ये हमारा 25 mm का डिफरेंस होता है। वहीं अगर कोच की बात करें कि कोच में हमारा कितने होते हैं, तो कोच में हमारा होता है सेम एक्सल, सेम बोगी और सेम कोच, तो 0.5 mm दोनों में सेम रहते हैं। लेकिन वही बोगी में बात करें तो बोगी में यह 5 mm, वहीं कोच में सेम कोच में बात करें तो यह 13 mm का डिफरेंस आ जाता है, जो कि गुड्स में 25 mm के होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो limit of flat tyre in wagon is, यानी फ्लैट वैगन में फ्लैट टायर की सीमा 60 mm की होती है, यानी ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। वहीं अगर कोचिंग की बात करें तो यह फ्लैट टायर की सीमा 50 mm की होती है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, cylinder dia of disc brake system is dash inch, यानी डिस्क ब्रेक सिस्टम का सिलेंडर का डाया कितना होता है, यह 10 इंच का होता है, यानी ऑप्शन सी, या आप इसको 255 mm कह सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो SS2 schedule of LHB coach is that in the interval of dash month, यानी LHB coach का SS2 schedule dash माह के अंतराल पर किया जाता है। तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन सी 36 माह या 3 इयर्स आप बोल सकते हैं, या आप इसके अलावा बोल सकते हैं कि 12 लाख किलोमीटर जो भी पहले हो उस पर हमारा SS2 schedule किया जाता है।
नेक्स्ट बात करें कि SS1 कब किया जाता है, तो SS1 हमारा 18 मंथ या डेढ़ वर्ष पर या 6 लाख किलोमीटर जो भी पहले हो उसमें किया जाता है। वहीं अगर SS3 की बात करें तो SS3 में हमारा 72 मंथ यानी आप 6 इयर्स भी बोल सकते हैं या 24 लाख किलोमीटर जो भी पहले हो उसमें किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, floor sheet material use in boxen or wagon is, यानी बॉक्सन are wagon में प्रयुक्त फ्लोर सीट का मटेरियल किसका बना होता है? तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन सी IRSM 44 का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, the periodicity of past pest control in AC coaches, यानी AC कोचों में कीट नियंत्रण की आवश्यकता कितनी होती, क्या होती है? तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए 15 डेज पर किए जाते हैं, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, capacity of MK50 draft gear is dash kg metre, यानी MK50 draft gear की क्षमता डैश kg metre होती है। तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए 5385, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, after brake application the control reservoir is disconnected from the, यानी ब्रेक लगाने के बाद कंट्रोल रिजर्वायर का कनेक्शन डैश से कट जाता है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए ब्रेक पाइप सही उत्तर हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, what is the choke diameter of guard emergency brake valve, यानी गार्ड की आपातकालीन ब्रेक वाल्व का चोक व्यास कितना होता है? तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन बी 5 mm के होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, what type of isolating cocks are provided in passengers coach, यानी पैसेंजर कोच में किस तरह के आइसोलेटिंग कॉक प्रयोग किए जाते हैं? इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए बॉल टाइप प्रयोग किए जाते हैं। वहीं इस बॉल की अगर रेडियस की बात करें कि कितना बॉल का रेडियस होता है, तो डायमीटर की बात करें तो ये हमारा 10 mm के होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, air hose can be connected to, यानी एक एयर हॉज को जोड़ा जा सकता है बीपी पाइप या एफपी पाइप यानी feed pipes of top angle cock, option C हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, dash form is used for sending condemned material to store, and dash form का कंडम मटेरियल को स्टोर भेजने की में लाया जाता है। तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए DS8, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, the function of main valve of C3 type DV is to supply requisite amount of pressure into the brake cylinder when, यानी C3 प्रकार के DV के मुख्य वाल्व का कार्य ब्रेक सिलेंडर में आवश्यक मात्रा में दबाव की आपूर्ति करना है जब BP pressure is reduced, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, what do you mean by SCTR, यानी SCTR से आप क्या समझते हैं। SCTR का फुल फॉर्म होता है सिंगल कार टेस्ट रिग, यानी ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। वहीं अगर बात करें ऑप्शन सी में कि हमारा लीकेज टेस्ट क्या होता है, तो लीकेज टेस्ट हमारा 0.2 kg centimetre square per minute से ज़्यादा लीकेज रेट नहीं होनी चाहिए। वहीं नेक्स्ट प्रश्न की बात करें कि what is the full form of HBD, यानी HBD का पूर्ण रूप क्या होता है, तो इसका सही उत्तर होता है हॉट बॉक्स डिटेक्टर, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, VC vent plug is used for, यानी VC vent plug का उपयोग किया जाता है, तो इसका सही उत्तर हमारा हो जाएगा ब्रेक रिलीज करने के लिए, तो यानी ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, the function of dirt collector is to segregate dirt particles from the air, and dirt collector का कार्य वायु से गंदगी के कण को अलग करना है बिफोर कमिंग टू डीबी, यानी जब डीबी से में आने से पहले ही डर्ट कलेक्टर के जितने भी गंदगी होता है वो डर्ट कलेक्टर के द्वारा साफ करने के बाद ही डीबी में भेजा जाता है, यानी ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, the position of handle to open angle cock is, यानी एंगल कॉक को खोलने के लिए हैंडल की स्थिति क्या होनी चाहिए, तो ये हमारा खुली स्थिति में पैरेलल टू पाइपलाइन, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, स्लैकलेस ड्रॉबार यानी SLD use in dash wagon, यानी SLD हमारा प्रयोग किया जाता है, प्रयोग हमारा BLC wagon में किया जाता है, जो हमारा ए कार और बी कार के बीच जहां कनेक्ट करने की जरूरत पड़ती है वहां पर हम डायरेक्ट एक 5 कार की यूनिट होती है जिसमें 2 ए कार होते हैं और 3 बी कार का एक हमारा एक यूनिट होता है, जिसमें हमारा बी कारों के बीच हमारा SLD लगे होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, types of side bearers fitted in CASNUB 22 HS bogie, यानी कैसनब 22 HS bogie में लगे साइड बेरर का प्रकार क्या होता है। इसका सही उत्तर हमारा option B spring loaded CC type side bearer and PU type side bearer का प्रयोग किया जाता है, यानी ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो full form of HRE which is used in accident relief train, यानी एक्सीडेंट रिलीफ ट्रेन में उपयोग की जाने वाली HRE का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका सही उत्तर हमारा हाइड्रोलिक रीरेलिंग इक्विपमेंट, यानी जो हमारा ऑप्शन ए में दिख रहा है, यानी हमारा ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, यानी हाइड्रोलिक रीरेलिंग और इक्विपमेंट सही उत्तर इसका हमारा ऑप्शन ए है। नेक्स्ट बात करें chairman of staff benefit fund at headquarters zonal railway, तो इसका सही उत्तर हमारा होता है ऑप्शन सी, यानी प्रिंसिपल चीफ पर्सनल ऑफिसर हमारा सही उत्तर हो जाएगा। वहीं इसका हमारा ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें the colour of BPC of CC rack is, यानी सीसी रैक के बीपीसी का कलर हमारा येलो कलर का होता है। वहीं अगर बात करें कि इसके लिए 100% ब्रेक पावर ओरिजिनेटिंग स्टेशन पर दिया जाता है। वहीं अगर इन रूट की बात करें तो हमारा मिनिमम 90% होना चाहिए। वहीं अगर बात करें मैन पावर की, कितनी मैन पावर की जरूरत पड़ती है सीसी रैक के लिए, तो ये हमारा 100 मैन आवर की ज़रूरत पड़ता है इसकी एग्जामिनेशन के लिए। वहीं बात करें सीसी रैक के फुल फॉर्म की, तो ये हमारा होता है क्लोज्ड सर्किट, इसका फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट बात करें ASC is for dash items, यानी एवरेज एनुअल कंजम्पशन इसका फुल फॉर्म होता है। Average annual consumption is for dash items, यानी ASC dash के लिए उपयोग किया जाता है। तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन बी स्टॉक के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो फुल फॉर्म ऑफ OMRS, यानी OMRS का पूर्ण रूप क्या होता है? इसका सही उत्तर हमारा online monitoring of rolling stock सही उत्तर होता है, यानी ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो फुल फॉर्म ऑफ GEM, यानी GEM का पूर्ण रूप क्या होता है? इसका सही उत्तर हमारा गवर्नमेंट ई मार्केट पैलेस होता है, यानी ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो E dimension of box and wagon is dash mm, यानी बॉक्स एंड वैगन का ई आयाम डैश mm होता है। तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए 555 mm हमारा सही उत्तर हो जाएगा। वहीं अगर बात करें कि हमारा कि ई डायमेंशन कहाँ होता है, तो ई डायमेंशन की बात करें कि ई डायमेंशन कहाँ होता है, तो ई डायमेंशन हमारा SAB protection tube लगे होते हैं और स्पिंडल पर लगे कट मार्क के बीच की दूरी को हम ई डायमेंशन के रूप में जानते हैं। वहीं अगर ए डायमेंशन की बात करें तो all type bogie casino bogie fitted में हमारा होता है 70 प्लस 2 - 0। वहीं अगर बवारन की केस में बात करें तो बवारन में ये हमारा होता है 27 + 2 - 0। वहीं बात करें कि ए डायमेंशन होता कहाँ है, तो ऐसे भी बैरल और कंट्रोल रॉड के बीच, हेड के बीच हमारा डिस्टेंस जो होता है उसको हम ए डायमेंशन के रूप में जानते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, new wheel dia of Fiat bogie is dash mm, यानी फिएट बोगी के नए चक्के का डायमीटर कितना होता है, तो ये हमारा 915 mm होता है, यानी ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो how many coaches are there in Guna sperm में भी, यानी गुना स्पर्म में कितने कोच होते हैं, इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए 3 सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो axle capacity of Boxen R wagon is dash tons, यानी बॉक्सन are wagon की एक्सल क्षमता हमारा डैश टन की होती है, तो इसका सही उत्तर हमारा 22.9 टन का हमारा एक्सल कैपेसिटी इसका सही होता है, जिसमें हमारा कैसनव 22 NLB trolley प्रयोग किए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो A dimension of Boxen wagon is dash mm, यानी बॉक्सन वैगन का ए आयाम कितना होता है, तो ये हमारा 70 mm होता है, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। लेकिन सिर्फ एक टाइप का बोगी हमारा होता है वैगन, जो कि बवारन होता है, जिसके लिए ए डायमेंशन अलग होता है, बाकी सारे के लिए सेम होता है। बवारन के केस में हमारा 27 + 2 - 0 mm होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो maximum speed of Bina 140 ton crane is, यानी बीना 140 टन क्रेन की अधिकतम गति क्या होती है, तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन बी 100 किलोमीटर होती है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो number of articulated control arm is Fiat bogie are, यानी फिएट बोगी में आर्टिकुलेटेड कंट्रोल आर्म की संख्या क्या होती है, इसका सही उत्तर हमारा 4 की संख्या में होती है, जो कि प्रत्येक प्राइमरी सस्पेंशन में चक्के के पास कंट्रोल करने के लिए लगाए जाते हैं, यानी टोटल 4 चक्के होते हैं पर बोगी में, तो हमारा 4 की संख्या में कंट्रोल आर्म होंगे, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें total number of berth in second class sleeper 3 tier ICF coach is, यानी द्वितीय श्रेणी के स्लीपर 3 टीयर ICF coach में कुल बर्थ की संख्या कितनी होती है, तो इसका सही उत्तर हमारा 72 हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करिए, what should be the maximum distance between safety loop and axle in ICF bogie, यानी ICF bogie में सेफ्टी लूप और एक्सल के बीच की अधिकतम दूरी कितनी होती है, ये हमारा ऑप्शन सी 40 mm हमारा सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the thickness distance between side bearer of ICF, यानी ICF coach के साइड बियरर के बीच डिस्टेंस कितना होता है? तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन सी 1600 mm हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the oil level in dashboard, यानी डैशबोर्ड में तेल का स्तर क्या होता है? इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन बी 40 mm होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो the weight of the coach is transferred through, यानी कोच के भार किसके माध्यम से स्थानांतरित किए जाते हैं? तो इसका सही उत्तर हमारा साइड बेयरर के द्वारा किया जाता है, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें what is the condemning side of side bearer bearing piece, यानी साइड बेयरर बियरिंग पीस क्या कंडमिंग साइज क्या होता है? इसका सही उत्तर हमारा 42 mm होता है। वहीं अगर न्यू की बात करें तो न्यू में हमारा 45 mm के होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो फुल फॉर्म ऑफ PNM, यानी PNM का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ये होता है परमानेंट निगोशिएटिंग मशीनरी, यानी ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो piston stroke coach of bogie mounted brake cylinder, यानी बोगी माउंटेड ब्रेक सिलेंडर का पिस्टन स्ट्रोक कितना होता है? ये हमारा 32 mm का होता है, जो कि ICF coach में लगे होते हैं, जो कि अगर बात करें पर बोगी हमारा 2 की संख्या में लगे होते हैं। वहीं अगर बोगी पर बोगी वहीं पर कोच की बात करें तो ये हमारा टोटल 4 की संख्या में लगे होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें what is the berth capacity of AC 2 tier LHB coach, यानी AC 2 tier LHB की बर्थ की क्षमता क्या होती है? इसका सही उत्तर हमारा 54, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें तो हमारा length over body of LHB coach is dash mm, यानी LHB coach के बॉडी की लंबाई डैश mm होती है। तो इसका सही उत्तर हमारा 23,540 mm होता है, जो कि बॉडी टू बॉडी होता है। वहीं लेंथ ओवर कपलर पूछा जाए, लेंथ ओवर कपलर क्या होता है? तो ये हमारा होता है 24,000 mm। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो rigid wheel base of LHB coach is dash, यानी LHB coach का रिजिड व्हील बेस क्या होता है? इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए 2560 mm के होते हैं। वहीं अगर ICF से पूछा जाए कि क्या होता है तो ये हमारा होता है 2896 mm होते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, dash is the highest authority of mechanical department of zonal railway and dash क्षेत्रीय रेलवे के यांत्रिक विभाग के सर्वोच्च अधिकारी होते हैं। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए PCME होता है, यानी प्रिंसिपल चीफ मैकेनिकल इंजीनियर इसका फुल फॉर्म होंगे, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट बात करें, a railway employee is entitled for a total of LAP dash LAP in a year, यानी एक रेल कर्मचारी का एक वर्ष में कुल डैश LAP का हकदार होता है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन डी 30 LAP के लिए यह ले सकता है, मिलता है। नेक्स्ट बात करें, the validity of premium examined rake is, यानी प्रीमियम परीक्षित रेक की वैधता 12 ± +3 डेज होता है, जो कि इसकी BPC की कलर हम बात करें तो ये हमारा ग्रीन कलर का होता है। वहीं अगर इसकी बात करें परसेंटेज की तो 95% ओरिजिनेटिंग स्टेशन पर मिनिमम ब्रेक पावर परसेंटेज होनी चाहिए। वहीं अगर मैन पावर की बात करें तो ये हमारा 75 मैन आवर की ज़रूरत पड़ती है प्रीमियम एग्जामिनेशन के लिए। यहाँ पर सिर्फ हमसे एग्जामिनेशन की वैधता पूछा गया था, ऑप्शन सी लगाकर हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें, in the classification of train accident derailment comes under which category, यानी रेलवे दुर्घटना वर्गीकरण के अंतर्गत ड्रिलमेंट की दुर्घटना किस श्रेणी में आती है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन बी यानी डी श्रेणी में हमारा आता है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो फुल फॉर्म ऑफ ARTs यानी एक्सीडेंट रिलीफ ट्रेन इसका फुल फॉर्म होता है, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो in the classification of train accident fire in trains comes under which category, यानी ट्रेन दुर्घटनाओं के वर्गीकरण में ट्रेन में आग किस श्रेणी के अंतर्गत आता है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर डी एफ श्रेणी के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, what is the prescribe minimum height of CBC, यानी CBC की निर्धारित न्यूनतम हाइट कितनी होती है। तो ये हमारा 1030 mm होता है मिनिमम। वहीं अगर मैक्सिमम पूछा जाए तो मैक्सिमम होता है 1105 mm होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, under HOER EI is stand for, यानी HOER के तहत EI का अर्थ क्या होता है। तो EI का अर्थ होता है इसेंशियल इंटरमिटेंट, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, new wheel diameter of casino bogie is, यानी कैसनो बोगी की नए पहिए का व्यास कितना होता है। ये हमारा होता है 1000 mm, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। वहीं अगर कंडम की बात करें तो ये होता है 906 mm होता है।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें SAP stand for, यानी SAP का फुल फॉर्म क्या होता है? तो अलार्म चैन पुलिंग इसका सही फुल फॉर्म होता है, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो DAR stand for, यानी DAR dash प्रदर्शित करता है, तो इसका फुल फॉर्म होगा डिसिप्लिन एंड अपील रूल, इसका सही फुल फॉर्म होता है, यानी ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें फीवा स्टैंड फॉर, यानी फीवा का अर्थ क्या होता है? तो फीवा का अर्थ होता है failure indication cum brake application device का सही फुल यानी ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो SPARM available in Bhopal division at, यानी भोपाल मंडल में स्पार्म डैश में उपलब्ध है, तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन डी गुना में उपलब्ध है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो in ICF bogie type of primary spring use, यानी ICF bogie में प्रयुक्त प्राथमिक स्प्रिंग का प्रकार क्या होता है? इसका सही उत्तर हमारा कॉइल स्प्रिंग प्रयोग किए जाते हैं, यानी ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें B class ART available in Bhopal division at, यानी भोपाल मंडल के में बी क्लास ART यानी एक्सीडेंट रिलीफ ट्रेन 10 स्टेशनों पर भी उपलब्ध है, तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन बी सी भोपाल हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें under DAR SF11 is issued for, यानी SF11 dash के लिए जारी किया जाता है, इसका सही उत्तर हमारा माइनर पेनल्टी के लिए जारी किया जाता है। वहीं अगर बात करें SF5 किस लिए जारी किया जाता है, तो SF5 हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, वो हमारा मेजर पेनाल्टी जब होता है उसके लिए जारी किया जाता है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि डीम्ड सस्पेंशन किसके अंतर्गत आता है, तो ये होता है SF2 होता है, जिसमें हमारा डीम्ड सस्पेंशन रखा जाता है। इस पर भी काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसका आप ध्यान रखिए। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें maximum speed coach in India is dash kilometre per hour, यानी भारत में LHB coach की अधिकतम गति डैश किलोमीटर घंटा होती है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए 160 किलोमीटर पर आवर हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें under DAR SF1 is issued for, and DAR के अंतर्गत SF and standard form 1 dash के लिए जारी किया जाता है, तो ये हमारा सस्पेंशन के लिए जारी किया जाता है। वहीं SF2 हमारा डीम्ड सस्पेंशन के लिए जारी किया जाता है, यानी ये सिंपल सस्पेंशन हो गया, वहीं SF2 हमारा डीम्ड सस्पेंशन हो गया, यानी ऑप्शन हमारा SF1 पूछा गया था, यानी सिर्फ सस्पेंशन, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, under DAR for major penalty to railway employ standard form is issued, and DAR के अंतर्गत रेलवे कर्मचारी के लिए दीर्घ शास्ति के लिए डैश फॉर्म जारी किया जाता है। इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए SA5 जारी किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें फुल फॉर्म ऑफ कॉपमो, यानी कॉपमो का फुल फॉर्म क्या होता है? तो option C central organisation for modernisation of workshop हमारा सही उत्तर हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। Central organisation for modernisation of workshop इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। 96 का बी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें 97 की full form of JCM, यानी JCM का फुल फॉर्म हमारा होता है ज्वाइंट कंसल्टेटिव मशीनरी, यानी ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें 98 की, what is the full form of PL number, यानी PL का फुल फॉर्म क्या होता है? तो प्राइस लिस्ट नंबर होता है, जो कि 8 डिजिट का होता है, यानी 8 अंकों का, यानी ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। इस पर ज़्यादा जानकारी के लिए हमारा वीडियो बना हुआ है PL number पर, जिसका वीडियो आप जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें full form of TC in MEMU, यानी मेन हमारा होता है मेमू में TC का फुल फॉर्म क्या होता है? तो हमारा TC का फुल फॉर्म होता है ट्रेलर कोच, यानी ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। वहीं अगर मेमू की हम फुल फॉर्म की बात करें कि मेमू का फुल फॉर्म हमारा होता है main line electric multiple unit, यानी main line electric multiple unit हमारा मेमू का हो गया। वहीं TC का हमारा हो गया टेलर कोच, ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें full form of DMC in MEMU, यानी मेमू में DMC का फुल फॉर्म हमारा होता है ड्राइविंग मोटर कोच, यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट 10 प्रश्न पूछे गए थे राजभाषा से, जिसको हम अगर 100 के अंतर्गत कोई 10 प्रश्न नहीं जवाब दे पाते हैं तो उसके अलावा आप 100 तक पहुंचने के लिए आप 10 प्रश्न की सहायता ले सकते हैं, जिसके लिए आप अलग से 10 प्रश्न दिए जाते हैं राजभाषा का। जिसमें पहला प्रश्न पूछा गया था, Hindi Diwas is celebrated on dash every year, यानी हिंदी दिवस प्रतिवर्ष डैश को मनाया जाता है। ऑप्शन ए 14 सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, how many Lok Sabha member are there in the committee of parliament on official language, यानी संसदीय राजभाषा समिति में लोकसभा के कितने सदस्य होते हैं? तो ये हमारा होता है ऑप्शन सी 20। वहीं राज्यसभा की बात करें, राज्यसभा में हमारा होता है 10। वहीं अगर टोटल पूछेगा तो टोटल होता है 30। वहीं अगर इसकी अगर अध्यक्ष की बात करें संसदीय राजभाषा समिति की, तो इसका अध्यक्ष होता है होम मिनिस्टर, यानी गृह मंत्री इसका अध्यक्ष होते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, how many regions classify under official language rule and राजभाषा नियम के अधीन कितने क्षेत्रों में वर्गीकृत किया गया है? तो इसका सही उत्तर हमारा ए रीजन, बी रीजन और सी रीजन, यानी हमारा ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, when was the official language act passed, राजभाषा अधिनियम कब पारित हुआ था? इसका सही उत्तर हमारा 1963 में पास हुआ था। वहीं अगर अमेंडेड की बात करें, कब अमेंडेड हुआ था यानी संशोधन, इसका सही उत्तर हमारा 1967 हो जाएगा। लेकिन हमारा यहाँ से पूछा गया था कब पास हुआ था, तो पास होने का हमारा सही उत्तर 1963 ही होगा, यानी ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, how many Hindi courses are prescribed for central government employee, यानी केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए कितने हिंदी पाठ्यक्रम निर्धारित किए गए हैं? इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन डी 3 निर्धारित किए गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, which of the is the elementary Hindi course prescribe for central government employee, यानी केंद्रीय कर्मचारी के लिए कौन सा प्रारंभिक हिंदी कोर्स निर्धारित किए गए हैं? इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए प्रबोध हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, who is the chairman of central Hindi committee, यानी केंद्रीय हिंदी समिति के चेयरमैन कौन होते हैं? इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए प्रधानमंत्री होते हैं। नेक्स्ट बात करें, who was the first chairman of the official language commission, यानी राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन सी बीजी खेर रहे थे। 109वें प्रश्न की बात करें तो when was the official language rule passed का सही यानी राजभाषा अधिनियम कब पारित हुआ था? सही उत्तर हमारा 1976 हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, who prepares the annual programme on official language, यानी राजभाषा पर वार्षिक कार्यक्रम कौन तैयार करता है? यानी ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो गया। यानी आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए उसके भी आप बता सकते हैं और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।